हेलो गाइस, नमस्कार। मैं BHAVESH GAJPAL एक बार पुनः आपके साथ आपके अपने YouTube channel Lakshya with BHAVESH GAJPAL में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बाजू में जो बेल आइकन है उसे ऑन मोड पे रखें ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो सके। इसके अलावा आप मेरे टेलीग्राम चैनल से lakshya with bhavesh gajpal search करके जुड़ सकते हैं। यदि कोई डाउट हो तो व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है मैंने seven four seven zero nine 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 seven eight, उस पर मुझे केवल व्हाट्सअप करें, कॉल ना करें। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं संपरीक्षक का Part-2। ठीक है, तो संपरीक्षक में जो मैथमेटिक्स के प्रश्न आए थे, क्वेश्चंस आए थे, उसका ये Part-2 है। इसके पहले मैंने पार्ट 1 का वीडियो बना दिया है, तो पहले आप अगर पार्ट 1 नहीं देखें तो उसके प्रश्नों को देख लीजिए। ये Part-2 है, इसमें कुल मैं 7 प्रश्नों को कवर करूंगा आज के इस मैथमेटिक्स के टॉपिक में। तो संपरीक्षक का सीरीज चल रहा है, जैसे कि मैं बताया हूँ, नया सीरीज चालू किया हूँ जिसमें व्यापम के पूरे और पीएससी के पूरे जितने भी ओल्ड एग्जाम में जितने भी मैथमेटिक्स के क्वेश्चन हैं सबको बारी बारी से आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। आज हम देखने वाले हैं Part-2 के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर 1, जिसमें 5 आमों और 4 संतरों की कीमत उतनी ही है जितनी की 3 आमों और 7 संतरों की है। एक आम की कीमत एक संतरे की कीमत से अनुपात होगा। अनुपात निकालना है। कितने सरल तरीके से आप बना सकते हैं, कितना समय बचा सकते हैं। ठीक है, कुछ नहीं है। क्या बोल रहा है इसमें, देखिए सिंपल सा तरीका है। फाइव, पांच आम, फाइव मैंगोस, तो मैंगो के लिए आम के लिए एम लिख दे रहा हूं, 5 आम। और जब भी किसी मैथमेटिक में इस प्रकार के क्वेश्चन देते हैं ना, तो और का मतलब प्लस होता है, धन होता है। ठीक है, 5 आम और 4 संतरे, O for orange, 4 orange, ठीक है, का मूल्य उतना है, इनका जितना भी मूल्य होगा 100 रुपए, 200 रुपए, 500 रुपए, वो बराबर है 3 आम और 7 संतरों के मूल्य के। देखिए क्या कर दिया, 5 mango plus 4 orange equals to 3 mango plus 7 orange कर दिया। बस भाई भाई को एक साइड ला लो, ऑरेंज वाले को एक साइड, मैंगो वाले को एक साइड, ट्रांसफर कर लो, पक्षांतर कर लो। तो five M minus three M equals to seven orange minus four orange, 4 संतरे। ठीक है, तो ये हो जाएगा कितना, 2 mango equals to 3 orange. Mango के नीचे ला लो क्रॉस मल्टीप्लाई करके तिरिया गुना करके ऑरेंज को, और 3 के नीचे ला लो क्रॉस मल्टीप्लाई तिरिया गुना करके 2 को। तो मैंगो रेशियो ऑरेंज मतलब एक आम, 1 रेशियो 1 दिख रहा है ना, तो एक आम और एक संतरे का अनुपात आ गया 3:2। ये इसका आंसर होगा। कितना आसान है।
ठीक है, तो इसमें एक टफ क्वेश्चन भी दिया और आपका सिंपल क्वेश्चन भी दिया है इस संपरीक्षक 2018 के पेपर में। ठीक है, जो आगामी आने वाला संपरीक्षक का पेपर है जिसका वैकेंसी निकला हुआ था, तो उसमें ये पूरा काम आएगा आपके। तो ये इसका आंसर होगा थ्री रेस टू टू, इस प्रकार सी इसका आंसर होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। दो को ट्रिक से बताऊंगा, सिंपल सा फंडा, हर बार काम आएगा ये ट्रिक, याद रखिएगा। चक्रवृद्धि ब्याज का ट्रिक। एक रकम चक्रवृद्धि ब्याज पर पांच साल में दो गुनी हो जाती है, इस रकम को आठ गुना होने में समय लगेगा। ऑप्शंस दिए गए हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर दिया रहता है साल या वर्ष और यहाँ पर दिया रहता है गुना, ठीक है, कितने गुना होगा। तो यहाँ पर बोल रहा है सबसे पहले पांच साल में दो गुना, तो कितने साल में आठ गुना, ठीक है, समझ आ रहा है। पांच साल में दो गुना तो कितने साल में आठ गुना होगा। कितने साल को लिख लिया हूं एक्स, माना एक्स साल में आठ गुना होता है। अब कुछ नहीं करना रहता, जब भी चक्रवृद्धि ब्याज की दर से वो दो गुना तीन गुना होता है ना, तो ये शॉर्टकट तरीका अपनाएंगे। हमेशा जो संख्या दी रहती है, है ना, जिसके सामने का समय निकालना होता है, चाहे ऊपर वाला हो चाहे नीचे वाला हो, उसको कोशिश कीजिएगा जो ऊपर वाला गुना है ना उसके आधार के रूप में लिखें। कहने का मतलब है आठ को हम दो की घात तीन लिख सकते हैं, ऊपर भी आधार क्या है दो, और दो का मतलब क्या होता है, दो की घात एक होता है, बस दो का मतलब क्या, दो की घात एक। तो ऐसे ही इसको भी आधार बनाने का कोशिश कर लिया, इसका भी बेस क्या हो गया दो, दो की घात तीन। अब जो भी घात आएगा ना, पावर जो भी आएगा, जो बनने के बाद आधार सेम बनने के बाद, तो उसको पहले वाले साल से गुना कर देना है बस। तो पांच गुणित तीन, तो पांच तिया हो जाएगा पंद्रह, ये देगा दूसरा वाला ईयर, सेकेंड ईयर, ये पहला साल, ये दूसरा साल, तो दूसरा जो साल है <clears throat> है ना, तो कितने साल में कितना गुना होगा, तो ये आपका दूसरा साल दे देगा जिसको आपको निकालना है। कौन सा है, पंद्रह साल, तो पंद्रह वर्ष में कितना गुना हो जाएगा, वो आठ गुना हो जाएगा। तो इसका आंसर आएगा पांच तिया पंद्रह वर्ष। सिंपल सा आंसर। देखिए क्या कॉन्सेप्ट बताया हूँ, सीधा सीधा इसको फॉलो करिएगा, सिर्फ आधार के आधार के रूप में बनाना है। अगर यहाँ पर तीन रहता और यहाँ पर नौ रहता, ठीक है, वर्ष गुना के जगह, तो इसको मैं लिखता तीन की घात दो, तीन तिया नौ, है ना भाई, वो टूटना भी चाहिए और उसका बेस भी बनना चाहिए। उसके बाद जो उसकी पावर होती है ना, उसको ऊपर वाले पहले जो साल से उसको गुना कर देता, तो दूसरा वाला साल निकल जाता मेरा। तो पंद्रह वर्ष में वो आठ गुना हो जाएगा। इस प्रकार इसका आंसर होगा ए, पंद्रह वर्ष। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। देखिए ये थोड़ा सा क्वेश्चन है, थोड़ा डाउटेबल क्वेश्चन है, क्वेश्चन को थोड़ा घुमा दिया है और कुछ चीजें क्लियर नहीं किया है, फिर भी इसको हम आसानी से बना लेंगे। देखिए ध्यान से देखिएगा, यदि कोई संस्था, क्योंकि सुपरवाइजर का पद है तो उसी से रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछा गया, आगे भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन आएगा, खुद से बना बना के प्रश्न पूछा गया। इसके पहले वाले वीडियो में भी एक प्रश्न में प्रैक्टिकल वाला बताया था। तो यदि कोई संस्था प्रमुख कंप्यूटर में दक्ष है, कोई संस्था है, सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, इस संस्था का यदि कोई प्रमुख है, हेड है, वो अगर कंप्यूटर में दक्ष है, मतलब कंप्यूटर चलाने जानता है या कंप्यूटर अच्छा से ऑपरेट कर सकता है, तो उस संस्था को तीन कम लिपिकों की आवश्यकता पड़ती है, मतलब उसको तीन कम लिपिक लगेंगे, जो काम करने वाले कर्मचारी हैं वो कम लगेंगे, तीन, है ना। जब वह कंप्यूटर अप्रशिक्षित संस्था प्रमुख नियुक्त करता है, यहाँ पर लोग घूम जाएंगे, ये तो लाइन कैसा लिख रहा है, यदि कोई संस्था प्रमुख कंप्यूटर में दक्ष है तो उस संस्था को तीन कम लिपिकों की आवश्यकता होगी जब वह कंप्यूटर अप्रशिक्षित संस्था प्रमुख नियुक्त करता है। मतलब जब वो नियुक्त करेगा एक अप्रशिक्षित संस्था प्रमुख, तभी उसको तीन कम लिपिक नहीं लगेंगे, ऐसा है ना, ये ध्यान दीजिएगा, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो यहां पर तीन कम लिपिक कब लगेंगे, जब वो कंप्यूटर में दक्ष संस्था प्रमुख नियुक्त करता है। लेकिन जब अप्रशिक्षित संस्था प्रमुख नियुक्त करता है तो उसे तीन लिपिक लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि वो तो खुद ही अप्रशिक्षित है भाई, कैसे काम करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर प्रशिक्षित प्रमुख, कंप्यूटर अप्रशिक्षित प्रमुख एवं लिपिकों के वेतन क्रमशः डेढ़ लाख, एक लाख और तीस हजार है। अब यहाँ पर एक चीज क्लियर नहीं किया कि ये वेतन मंथली है कि ईयरली है, यहाँ पर लिखना चाहिए था, ठीक है, कि वार्षिक वेतन है, क्योंकि आंसर उस संस्था की वार्षिक हानि ज्ञात कीजिए ये बोल दिया है। तो हम ये मान के चलते हैं क्योंकि वार्षिक हानि निकालने बोला है और हानि के रुपए जो दिए हैं ना वो हजार में दिए हैं, चालीस हजार, पचास हजार, बीस हजार और नब्बे हजार। इसका मतलब ये है कि ये वेतन भी वार्षिक ही है, ठीक है, ऐसा मान के चलते हैं। हालांकि इतना कम वेतन नहीं रहेगा, लेकिन हम ऐसा मान के चलेंगे तभी ये बनेगा प्रश्न, ऐसे में नहीं बनेगा। यदि वह कंप्यूटर, यदि वह एक कंप्यूटर अप्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करता है, ठीक है, उस संस्था की वार्षिक हानि ज्ञात करना है यदि वह एक कंप्यूटर अप्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करता है। कौन नियुक्त करता है? संस्था। तो कहने का मतलब है यदि कोई संस्था जो है, दो कंडीशन हो सकते हैं, केवल एक प्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करता है, सब समझिएगा इस चीज को, यदि उसका प्रमुख जो है प्रशिक्षित है तो उसे तीन लिपिक नहीं लगेंगे, मतलब उसको सालाना वेतन देना पड़ेगा डेढ़ लाख रुपया उस प्रशिक्षित को। लेकिन यदि वो अप्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करता है वो संस्था, जो कि किया है एक, बोल दिया ना एक ही नियुक्त करता है बोल के, एक नियुक्त करता है साल में, तो उसका वेतन लगेगा एक लाख रुपया, लेकिन उसको साथ साथ तीन लिपिक और लगेंगे। कितने लगेंगे? तीन लिपिक की आवश्यकता होगी क्योंकि वो अप्रशिक्षित है। जब प्रशिक्षित थे तो तीन लिपिक नहीं लगते थे, लेकिन जब अप्रशिक्षित नियुक्त किए हैं जिनका वेतन एक लाख है तो उनको तीन लिपिक लगेंगे, और एक लिपिक का वेतन है तीस हजार। कितना है? तीस हजार वेतन है, ठीक है। तो तीन लिपिक का वेतन कितना हो जाएगा टोटल साल का? नब्बे हजार रुपया उसको वेतन देना पड़ेगा एक साल का, ठीक है, याद रखेंगे। ये आपको समझ आ रहा है, नब्बे हजार रुपया वेतन उसको एक साल का देना पड़ेगा। मतलब या तो ये चार लोग काम करेंगे इस संस्था में, या तो ये काम करेगा, ठीक है। तो पहले एक साल का उसे देना पड़ा है डेढ़ लाख, डेढ़ लाख को ऐसे लिख देता हूं मैं, ठीक है।
एक लाख पचास हजार। या तो उसे देना पड़ेगा एक लाख रुपया, एक लाख को ऐसे लिख देता हूं, एक दो तीन चार और पांच जीरो करके, ठीक है, और साथ में नब्बे हजार। तो कितना देना पड़ रहा है, या तो वो डेढ़ लाख देगा तो तीन लिपिक नहीं लगेंगे और प्रशिक्षित प्रमुख भी मिल जाएगा और प्रशिक्षित भी रहेगा वो, ठीक है। या तो अप्रशिक्षित प्रमुख रखेगा, ठीक है, उसके साथ तीन लिपिक रखेगा, मतलब वो टोटल कितना वेतन देगा, एक लाख प्लस नब्बे हजार एक साल का, तो एक लाख नब्बे हजार वेतन देगा। मतलब दोनों के वेतन में कितने का डिफरेंस है, चालीस हजार रुपए एक्स्ट्रा देगा। कितना देगा, चालीस हजार रुपए एक्स्ट्रा देगा। तो इस चालीस हजार रुपए को एक्स्ट्रा कब देगा, जब वो एक अप्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करेगा और साथ ही उसे तीन लिपिक की आवश्यकता होगी उसको कवर करने के लिए, क्योंकि वो जब एक प्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करता है तो उसे वेतन, उसे तीन लिपिक कम लगते हैं, लेकिन जब एक अप्रशिक्षित प्रमुख नियुक्त करता है तो उसे तीन लिपिक एक्स्ट्रा लगेंगे, मतलब उसको चालीस हजार रुपए का भार बढ़ जाएगा। समझ आ रहा है? तो इसका आंसर आएगा चालीस हजार रुपए। व्यापम ने यही आंसर इसमें लिया हुआ है चालीस हजार रुपए। तो इसी प्रकार से ये प्रश्न बनेगा, जैसे कि मैं समझ इसे पाया हूं। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर चार, एक मिनट बारह सेकेंड एक घंटे का कितना प्रतिशत है? यूनिट समान होना चाहिए मैथमेटिक को बनाने से पहले, परसेंट निकालना है लेकिन घुमा दिया है प्रश्न को। सबसे पहले तो एक घंटे में कितने सेकेंड, छत्तीस सौ सेकेंड। कितने सेकेंड, छत्तीस सौ सेकेंड। और एक मिनट और बारह सेकेंड में कितने सेकेंड, तो एक मिनट में साठ सेकेंड प्लस बारह सेकेंड, टोटल कितने हो गए, बहत्तर सेकेंड। तो छत्तीस सौ भी सेकेंड में आ गया और ये वाला भी किसमें आ गया, आपका सेकंड में आ गया बहत्तर सेकंड। तो कुछ नहीं निकालना, एक घंटे मतलब छत्तीस सौ सेकंड का कितना प्रतिशत। देखिए थ्योरी पढ़िएगा, अब आपको दोनों सेकंड में पता चल गए। अब क्या करना है, एक मिनट बारह सेकंड एक घंटे का कितना परसेंट है। जैसे थ्योरी बस पढ़ना है आपको, क्या बोल रहा है, एक घंटा, एक घंटे का तात्पर्य क्या है यहाँ पर, छत्तीस सौ सेकंड का। मैथमेटिक में जहां पर भी का के की बोलता है वहां पर उसके बाजू में गुना लग जाता है। तो एक घंटे का, तो एक घंटे का मतलब छत्तीस सौ का कितना परसेंट, मैं मान लेता हूं एक्स परसेंट, ठीक है, एक्स परसेंट, छत्तीस सौ का एक्स परसेंट कितना की जगह मैं एक्स मान लिया, एक्स परसेंट कितना है, एक मिनट बहत्तर सेकंड कितना है ये बोल रहा है। तो छत्तीस सौ का एक एक्स परसेंट जो है वो बहत्तर सेकंड के बराबर है। इस बहत्तर सेकंड का मतलब क्या है, एक मिनट बारह सेकंड है इस बहत्तर सेकंड का मतलब, ठीक है। तो छत्तीस सौ का कितना परसेंट, बहत्तर सेकंड है। ए परसेंट को हटा देते हैं और एक्स बटा क्या लिखेंगे, सौ लिखेंगे। क्यों लिखेंगे, परसेंट को हटाने पर सौ लग जाता है बटा में। अब ये सॉल्व हो जाएगा भाई, है ना। जीरो जीरो को काट लो, छत्तीस एकम छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, एक्स की वैल्यू कितनी आई, दो, दो क्या है परसेंट में रहेगा। ये इसका आंसर है।
कितने परसेंट है? दो परसेंट है। तो इस प्रकार इसका आंसर क्या होगा? ए इसका सही आंसर होगा दो परसेंट। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। ए बी को पचास रुपए देता है, बी इसका आधा सी को, है ना, बी इसका आधा, यहां पर सी छूट गया ना, तो सी को देता है, सी इसका पांचवा हिस्सा डी को देता है, तब डी द्वारा प्राप्त राशि रुपयों में कितनी है? ठीक है, तो ये आपके चार ऑप्शन है, एक, दो, पांच और शून्य रुपए। ठीक है, तो ए बी को देता है पचास रुपए, ए ने बी को दिया पचास रुपए, बी के पास अभी पचास रुपए हैं, बी ने सी को दिया इसका आधा, मतलब कितना दिया, पच्चीस रुपए। ठीक है, फिर सी ने डी, डी को दिया इसका पांचवा हिस्सा, तो पच्चीस रुपए का पांचवा हिस्सा है ना, ऐसा लिख देता हूं, देखिए ध्यान से देखिएगा, यहां पर देखिएगा, है ना, सी ने डी को दिया इसका पांचवा हिस्सा, पांचवा हिस्सा मतलब पच्चीस रुपए का पांचवा हिस्सा, पांचवा हिस्से का मतलब का के की मतलब गुना, पांचवा हिस्से का मतलब एक बटा पांच, पांच एकम पांच पंचे पच्चीस, मतलब कितना दिया, पांच रुपए दिया। तो डी को कितनी राशि प्राप्त हुई, डी को राशि प्राप्त हुई पांच रुपए। इसका आंसर होगा सी। सिंपल सा प्रश्न है, है ना। क्वेश्चन नंबर सात भी देखेंगे जो टफ है। क्वेश्चन नंबर छह पहले देख लेते हैं, ये भी आसान सा क्वेश्चन है। एक्स की power three by four multiply x की पावर थ्री बाई फोर का मान क्या होगा? ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न संपरीक्षक में दिए हुए थे। तो जब भी गुना हो और आधार समान हो, आधार क्या दोनों का एक्स, तो घातें आपस में जुड़ती है, तो एक्स की घात three by four plus three by four हो जाएगा ये। ठीक है, तो एक्स की पावर घात का आप क्या कर लो, लघुत्तम निकाल लो, चार चार का लघुत्तम चार है ना, और तीन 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 प्लस तीन कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो अगला हो जाएगा एक्स की पावर है ना थ्री प्लस थ्री मतलब सिक्स बाई फोर, दो दूनी चार, दो तिया छह, तो ये हो जाएगा एक्स की पावर थ्री बाई टू, इसका आंसर होगा। ये इसका सही आंसर है, कितना आसान है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। क्वेश्चन नंबर सात को देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। बताया था प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछा हुआ है, आप क्वेश्चन पढ़ के समझ जाएंगे। देखिए जगदलपुर मतलब ये छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में ही पूछा गया, बनाकर बिलासपुर, अंबिकापुर, रायपुर में एक दिन की आय क्रमशः एक हजार रुपए, आठ सौ रुपए, छह सौ रुपए और बारह सौ रुपए। कंडीशन अप्लाइड, एक दिन की आय बोल रहा है। यदि एक व्यक्ति अपनी आय का दो तिहाई खर्च करता है, हाँ भाई कोई आय तीन भाग है, उसका दो तिहाई खर्च कर लिया, मतलब बचाया है कितना, एक तिहाई की बचत करेगा। ठीक है, तब उसकी बचत ज्ञात कीजिए यदि वह रायपुर में एक दिन, अंबिकापुर में दो दिन, बिलासपुर में एक दिन और जगदलपुर में एक दिन काम करता है। ठीक है, ठीक है, अब खर्च कितना कर रहा है, खर्च कितना कर रहा है वो कर रहा है दो तिहाई, मतलब तीन हिस्से में से दो हिस्सा खर्च कर रहा है। दो तिहाई का मतलब तीन हिस्से में से दो हिस्सा, कुल हिस्सा है तीन, इसमें से खर्च कर रहा है दो तिहाई, और इसमें से बचाएगा कितना, तो बचत कितना करेगा, एक तिहाई की बचत करेगा। और जब दो तिहाई और एक तिहाई को आपस में लघुत्तम निकाल दोगे ना, तो ये आ जाएगा एक हिस्सा। कितना जाएगा, एक हिस्सा, ठीक है, कितना जाएगा, एक हिस्सा, तो पूरा पूरा एक हिस्से के बराबर होगा। तो एक हिस्से में से आपका यहाँ पर दो तिहाई हिस्सा खर्च करता है और एक तिहाई हिस्सा बचत करता है, कुल मिलाकर एक भाग के बराबर होगा, ठीक है। आपको बचत ही निकालना है तो सीधा सीधा हम दो तिहाई से कन्वर्ट कर लिए उसको बचत में, मतलब एक तिहाई हिस्सा बचाता है। अब ध्यान से देखेंगे प्रश्न को कि जगदलपुर, बिलासपुर, अंबिकापुर, रायपुर में एक दिन की क्रमशः बोला है। तो सबसे पहले जगदलपुर का दिया है, जगदलपुर का कितना है, एक हजार रुपए, और जगदलपुर में स्टे कितना करता है, एक दिन, ठीक है, एक दिन काम करता है। तो अगर दो तिहाई खर्च करता है और एक तिहाई बचाता है, कहने का मतलब, तो बचत निकालते हैं। तो सबसे पहले हम निकालते हैं जगदलपुर के लिए बचत, एक दिन का है, केवल कितने का, एक दिन ही वो वहां काम करता है, इसलिए एक दिन का ही बचत निकलेगा केवल, ठीक है। चलिए, तो एक हजार का एक तिहाई, एक हजार का एक तिहाई, तीन एकम तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, फिर इसके बाद तीन तिया नौ दशमलव तीन तीन, इस ऐसे ही कुछ आएगा, ठीक है। तो तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन रुपए ये इसका बचत आएगा। दो तिहाई खर्च तो एक तिहाई बचत, ठीक है, समझ आ रहा है। अब दूसरा है बिलासपुर का, बिलासपुर के लिए आठ सौ रुपए है, क्या आय उसकी, ठीक है, और खर्च कितना करता, दो तिहाई, तो बचाएगा कितना, एक तिहाई। और बिलासपुर में कितना दिन स्टे किया है, कितना दिन काम किया, एक दिन। तो अब निकाल लेते हैं बिलासपुर का बचत काम करने के बाद, बिलासपुर में भी कितना, एक दिन ही काम किया है, तो बिलासपुर का आय कितना है, आठ सौ रुपए का एक तिहाई बचत, कितना बचत करता है, एक तिहाई, दो तिहाई खर्च मतलब एक तिहाई बचत, तीन एक कम, तीन दूनी छह, तीन छक्के अट्ठारह और तीन छक्के फिर अट्ठारह दशमलव तीन छक्के फिर अट्ठारह और दशमलव सात, एक अंक बढ़ाकर ले लिया हूँ, दो सौ छियासठ दशमलव छह सात, ठीक है, रुपए इतने की वो बचत करेगा। अब आ जाते हैं हम अगला, अगला दिया अंबिकापुर, अंबिकापुर में दो दिन स्टे करता है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा अंबिकापुर का बचत निकालना है, इस बार है दो दिन के लिए, तो एक दिन की उसकी आय कितनी है, छह सौ रुपए, एक दिन का आय छह सौ रुपए, समझ आ रहा है। तो दो दिन का बारह सौ रुपए। तो काम कितना किया? दो दिन किया, दो दिन के लिए निकालना है तो बारह सौ रुपए का एक तिहाई बचत निकालेंगे। इस बार जो बचत निकलेगा वो निकलेगा एक तिहाई, बारह सौ रुपए का, छह सौ रुपए का नहीं निकलेगा। या तो आप छह सौ रुपए का निकाल के उसके दुगना कर दो तो भी आंसर सही आएगा, या तो आप सीधा सीधा बारह सौ का इससे दो का गुना करके एक तिहाई निकाल लो, है ना, तीन एकम तीन चौक बारह, मतलब कितने का बचत करता है? चार सौ रुपए का। अब आया आपका कौन सा है? रायपुर जिला। तो रायपुर जिले में भी एक दिन ही काम करता है और रायपुर जिले का इनकम है बारह सौ रुपए। इस बार आप निकाल लेते हैं रायपुर के लिए, ठीक है, तो रायपुर का बचत निकाल लेते हैं, केवल कितने दिन का? एक दिन का। तो रायपुर के लिए बचत एक दिन का मतलब किसका निकलेगा? बारह सौ का। बारह सौ रुपए का एक तिहाई, एक दिन की आय बारह सौ, बारह सौ का एक तिहाई यहाँ पर भी कितना निकलेगा? चार सौ रुपए ही इसका बचत निकलेगा, ठीक है। चलिए इस प्रकार निकला हमारा कितना कितना बचत, कुल बचत कितना कितना मिला है? तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन, दो सौ छियासठ दशमलव छह सात, ठीक है। और बना है आपका कितना? चार सौ और चार सौ, चार सौ रुपये और अगला भी चार सौ रुपये, ठीक है। इसको दशमलव जीरो जीरो ले लेते हैं ताकि हमको कुल बचत जोड़ते बने। सात तीन दस का शून्य हाथ का एक, छः तीन और एक दस का शून्य हाथ का एक, छः तीन और एक दस का शून्य हाथ का एक, छः तीन और एक दस का शून्य हाथ का एक, चार चार आठ दो दस तीन तेरह एक चौदह, कितना? चौदह सौ रुपये आया इसका आंसर। तो कुल ये बचत करता है चौदह सौ रुपये। इस प्रकार इसका आंसर कितना होगा? बी इसका सही आंसर होगा चौदह सौ रुपये, ठीक है। I hope यह पूरा सीरीज आपको समझ आया होगा। जल्दी ही हम जनजाति की सीरीज को भी आगे बढ़ाएंगे। मैं अभी बहुत सारे फ्री वीडियो लगातार डालते रहूंगा। मैथ के तो वीडियो आपको लगातार मिलेंगे ही मिलेंगे। इसका तीसरा पार्ट भी बनेगा जिसमें संपरीक्षा का पूरा क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक जरूर करें।